प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका अमारे चैनल पर, विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम सीखेंगे, समझेंगे, अभ्यास करेंगे, प्रवाहा कारी पुष्ति का हिंदी कक्षा, छे एवं साथ के अंतरगत, कारी पत्रक 31, आईए, शुरू करते हैं, कारी इस चित्र के आदार पर हमें नीचे दिये गए प्रश्णों के उत्तर देने हैं, प्रश्ण एक, उपर दिये हुए चित्र को देखकर बताईए, विद्यालाये में इस तरह का आयोजन किया जाता है, वार्षी कोशों पर, गांधी जयंती पर, स्वतंत्रता दिवस पर, शन इस प्रकार का जो आयोजन है, कब किया जाता है, स्वतंता दिवस पर, तो यह इस पर सही का निशान लगाएंगे, अगला प्रश्ण दो, इस चित्र में क्या हो रहा है, इसे अपने शब्दों में लिखिएं, तो हम लिखेंगे, विद्यालाये में, स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है, गुरुजी तिरंगा, फहरा रहे हैं, सभी विद्यारती प्रार्टना कर रहे हैं, हैं, तो इस प्रकार से, आप लिख सकते हैं, विद्यारती हो, अगला प्राश्ण तीन, आपके विद्यालाये में, कौन-कौन से पर्व मनाय जाते हैं, नाम लिखी हैं, तो हमारे विद्यालाये में, कौन-कौन से पर्व मनाय जाते हैं, गन्तंत्रता, दिवस, श्वतंत्रता, दिवस, गांधी, जयन्ती, शिक्षक, दिवस, श्री, श्री, कृष्ण, जन्माष्टमी, इत्यादी, और भी जो पर्व आपकी विद्यालाये में मनाय जाते हैं, वे आप लिख सकते हैं, अगला प्रश्णव चार, विद्यालाये में मनाय जाने वाले उत्सवों में, आप क्या-क्या कारी करते हैं, लिखिए, जब आपके विद्यालाये में उत्सवों मनाय जाते हैं, तो आप क्या-क्या कारी करते हैं, हम लिखेंगे हमारे विद्यालाये में मनाय जाने वाले उत्सवों में, हमा विद्यालाये की साज सज्जा करते हैं, सफाई करते हैं, रंग रोगन करते हैं, सांस्क्रतिक कारिक्रमों में बाग लेते हैं, यानि हम विद्यालाये में जब उत्सवों मनाय जाता है, हम उसमें बढ चड़ करके हिस्सा लेते हैं, उसमें पूरा सईहो करते हैं, इस प्रकार से आप भी लिख सकते हैं op जो जो कारे करते हैं, वे कारिया आप इस प्रश्ण में लिख सकते हैं तो विद्यार्थियों इस प्रकार से आज की काक्षा में प्रवाह कारिय पुष्थी का हिंदी काक्षा छे एवं साथ में कारिय पत्रक 31 को समझा आप भी इस प्रकार से लिख सकते हैं समझ सकते हैं और अपनी अभिव्यक्ति दे सकते हैं तो आपको अपनी अभिव्यक्ति देने का अभ्यास करना है उसकी प्रेक्टिस करनी है तो विद्यार्थियों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक रहें थेंक यू